नमस्कार, पंजाब केसरी टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सचिन शर्मा। इस वक्त हम पानीपत के गांव खुकराणा असंध रोड से सीधा लाइव हुए हैं। हम आपको जानकारी दे दें कि खुकराणा गांव के ग्रामीणों ने राखी से परेशान ट्रकों और जो दिन भर राखी उड़ती है उसे परेशान होकर आज यहां पर रोड को जाम कर दिया। और तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस कदर अब असंध रोड पर जाम लग गया है। ये काफ़ी सालों से इस गांव की बड़ी समस्या रही है, जिससे आहत ग्रामीणों ने आज यहां पर जाम लगा दिया, क्योंकि कोई सुनवाई नहीं है। गांव को शिफ्ट करने के भी आदेश हुए हैं, गांव को शिफ्ट करने का काम भी लगातार जारी है, लेकिन बावजूद उसके ग्रामीणों की कहीं सुनवाई नहीं हो रही है, जिससे आहत, जिससे गुस्साए ग्रामीणों ने आज यहां पर रोड जाम कर दिया। पुलिस भी मौके पर पहुंची हुई है, पुलिस जाम को खुलवाने में जुटी हुई है, लेकिन बड़ी बात यही है कि कब तक ग्रामीणों का समाधान होगा। और काफ़ी देर से इस असंध रोड पर अब जाम लगा हुआ है। हालांकि पुलिस यहां पर पहुंची है, जाम को धीरे धीरे खुलवाने का प्रयास किया जा रहा है। कुछ ग्रामीण यहां पर मौजूद हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे कि किस वजह से उन्होंने यहां पर जाम लगाया और क्या उनकी मांग है।
Double four. Kuldeep कहाँ है?
Double four. हाँ जी, बताइए किस वजह से जाम लगाया?
भाई साहब ये धूल मिट्टी से इतनी परेशानी हो रही है, हम बहुत ज़्यादा, हम यहाँ खाना नहीं खा सकते, बच्चे बच्चे बीमार हो रहे हैं यहाँ पे। इतने धूल मिट्टी प्रॉब्लम से इस समाधान ये चाह रहे हैं कि यहाँ पर झाड़ू लगे, अच्छे साफ सफाई हो, उसके बाद पानी का छिड़काव हो, भाई यही समस्या हमारी और कोई सम, भाई इसका समाधान चाहते हैं हम।
तो छिड़काव जैसे देखते हैं होता रहता है, पानी का भी छिड़काव होता है, झाड़ू वगैरह नहीं लगा,
सर पानी का छिड़काव मतलब पहले सफाई होनी चाहिए तब पानी का छिड़काव। कम से कम पाँच छः बाइक डेली यहाँ से फिसलन की वजह से गिरते हैं। ये क्या करते हैं, सीधा पानी डाल देंगे डायरेक्ट, झाड़ू लगती नहीं, उस वजह से फिसलन होती है, बाइक वाले गिरे हैं, बड़ी दिक्कत है ज़्यादा।
गड्डिया के साथ में रखी आती है इतनी गड्डिया के साथ में रखी आती है, जो यहाँ गाड़ी आती है ना रखी की हमने इससे ज्यादा परेशान है, पूरी की पूरी राख पर लदी पदी आती है, बगैर तरपाल आती है।
क्या कहेंगे?
कैमरा घुमाओ, साथ में आ जाओ, एक मिनट आओ साथ में।
यह समस्या।
तो लाइव तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे कि किस वजह से यहां पर आप जाम की स्थिति बनाई गई है। पुलिस मौके पर मौजूद है, रियलिटी दिखाने का प्रयास गांव वाले कर रहे हैं कि क्या रियलिटी यहां पर है।
रियलिटी दिखा रहा हूँ आपका। देखो सर बाइक कैसे जाएगी, देखो ये उठती है, जिससे हम लोग परेशानी हो रही है, ये हो रही है, ये परेशानी है सर हमारी, क्या करें, हम बहुत परेशान हो रहे हैं इस गाँव में। ये उठता है हमारा, हम तो ये
और पुलिस प्रशासन भी, मतलब कोई भी प्रशासन है, कोई प्रशासन भी है ना, कोई वो नहीं है इसका ना।
एक मिनट,
कई बार हमने विरोध कर चुके हैं पर कोई सुनवाई नहीं है। जो सुनवाई की गई है ना, वो गांव से निकल के साफ सफाई का करवाई गई है। अब ये देखो, ये जो ये है ना यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे पानी का छिड़काव करोगे, ये पानी का छिड़काव करोगे तो उतना कीचड़ होगा, जिससे ना तो पैदल चलने वाला ठीक से चल पाता है, ठीक है, और ना ही बंदा बाइक वाला आएगा, अगर गाड़ी वाले नीचे कर ले तो वो वैसे स्लिप होकर वैसे गिरेगा।
ये कीचड़ बनेगा, यहाँ पे कीचड़ बन जाता है। पाँच छह बाइकें डेली फिसल रही है यहाँ पर।
और रोजाना रोजाना एक दो बाइक, दो तीन चार बाइक वाले डेली गिरते हैं और राख का कोई सोल्यूशन नहीं है। देख लो राख कैसे है। अब कोई बाइक पे या कोई बंदा जाएगा तो क्या ये आप इसको ये देख सकते हो क्या आप हो जाएगा इसका सोल्यूशन?
ये पीछे जैसे उड़ेगी, ऐसे उड़ती है क्या
कुछ कोई सोल्यूशन नहीं है। इतनी बार आज भी पुलिस प्रशासन आया है, सिर्फ एक दिलासे देने के अलावा इनके पास और कुछ नहीं है, कोई सोल्यूशन नहीं है ना थर्मल से बिल्कुल।
मतलब हम तो अपनी हमारी कोई गलत मांग नहीं, हम तो समाधान चाह रहे हैं, कोई गलत मांग नहीं हमारी।
हाँ, अब ये गाड़ियां निकल रही है, अब धूल देखो देख कैसे उड़ रही है।
हम परेशान हैं इसलिए रोक रहे हैं। पब्लिक को परेशान का करना हमारा कोई मकसद नहीं। हम चाहते हैं खाली ये जो राख के डैम्पर जाते हैं ये रुके यहाँ पे, प्रशासन आए हमसे बात करे, हमारा समाधान करे।
हाँ, इसका सोल्यूशन हो।
हम बहुत ज़्यादा नरक नरक में जी रहे हैं सर, नरक में।
और थर्मल लास्ट टाइम भी थर्मल चीफ आए थे, जो थर्मल के चीफ थे उन्होंने बोला दिला बोला था कि मैं साफ सफाई करवा दूंगा। आज एक बार भी वो आए नहीं है। कितनी देर से, सवेरे छः बजे से हम यहाँ लोग खड़े हैं, कोई भी मतलब कोई सुनवाई नहीं। अब ये इधर से देखो गाड़ी बाइक आ रही है, अब ये देखो कितनी धूल उठ रही है, मतलब आम आदमी का चलना यहाँ। ये देखो अब ये बाइक से देख लो कितनी धूल उठ रही है, गाड़ी जब आएंगी स्पीड से तो जीना राम और का घर के अंदर भी है ना इतनी मिट्टी चढ़ गई है हद से ज़्यादा, कोई सुनवाई नहीं है।
इससे बीमारियां भी हो रही होंगी।
बीमारियाँ अब अब ये मेरे पास अभी फुटेज नहीं मिल रहा है, मैं आपको फुटेज दिखाऊं तो सीमेंट प्लांट के आने के बाद इतनी यहाँ पे टी बी के मरीज हो गया।
बीमारियाँ सर बहुत ज़्यादा
मेरी खुद वाइफ को टी बी हो गई थी यहाँ पे रह रह के, इतनी डस्ट है ना।
टी बी हो रही थी, उसकी रिपोर्ट भी दिखा सकते हैं हम।
और अभी भी क्या दम उसको दमे की बीमारी की, की प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है कि इतनी डस्ट उड़ती है।
चर्म रोग, शरीर में बहुत सारी परेशानी है, बीमारियाँ, एलर्जी तो है ही है।
और एलर्जी रोग तो है ही है इसकी वजह से ना।
आप किसी ने यहाँ पर आपसे बातचीत की है, पुलिस प्रशासन ने या किसी और ने?
अभी सिर्फ थर्मल से जो थर्मल चौकी से आए हैं सिर्फ वो आए हैं, वो भी सिर्फ दिलासा की जाम खुलवाने के लिए, आगे से सोल्यूशन उसका कोई भी नहीं है। उनका मेन मोटिव यही है कि हम आगे सिर्फ जाम खुलवा दें और उसका उससे आगे कुछ भी सोल्यूशन नहीं है। उससे आगे सिर्फ एक खाली दिलासे, झूठे दिलासे जिसको हम बोल सकते हैं।
रात की कम से कम भी सर दो सौ गाड़ी डेली गुजरती है जो डस्ट उड़ाते हुए चलती है। मतलब यहाँ से ना धो के निकले हुए हम पानीपत जाना हमारा बिल्कुल दुश्वार हो रहा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, निकल नहीं सकता हम इंसान, बिल्कुल बहुत ज़्यादा परेशानी है।
ये नहीं है कि सिर्फ ये गांव वालों के लिए जरूरी नहीं है कि सिर्फ गांव वाले परेशान हो, यहाँ से आने जाने वाले सर कोई गाली दे के निकलता है कि गालियाँ निकालता है, कितना गंदा एरिया जो है आप खुद देख सकते हो।
आने जाने वाले और भी है।
ये तो मतलब क्या होता है ना, एक चीज़ बोल के बताने के होता है, एक चीज़ आपको सामने नजर आ रही है वो ज़्यादा क्लियर होता है। बट अभी यहाँ भी पुलिस प्रशासन।
आपसे नहीं, कम से कम आप यूट्यूब पे सर्च मारो, कम से कम दस बीस पंद्रह साल से यहाँ डस्ट से प्रॉब्लम हो रहे हैं। आपको हमारे गांव की वीडियो मिल जाएगी, खुकराना डस्ट से प्रॉब्लम, बीमारियों का पूरा मतलब सर्च करके देखना हम कितना जेल रहे हैं, नरक जैसी ज़िंदगी में जी रहे हैं, बहुत ज़्यादा। कोई समाधान नहीं हो रहा, कोई बिल्कुल भी समाधान नहीं।
अब क्या समाधान चाहते हैं? जैसे सरकार ने तो गांव को शिफ्ट करने की भी प्लानिंग कर रखी है, अब गांव शिफ्ट किया जा रहा है, लेकिन क्या उसमें भी देरी हो रही है?
सर पच्चीस साल से सुन रहे हो, मेरी उम्र चौंतीस साल हो गई, मतलब कम से कम पच्चीस साल से केस चल रहा है। अभी गांव शिफ्ट होना गया, दस साल हो गए सर, वहाँ पे चौपाल बन गई, आंगनबाड़ी बन गई, कोई प्लाट नहीं कटा, कोई समाधान नहीं हो रहा सर बिल्कुल भी।
कितनी देर तक आपने यहाँ जाम लगाया अभी?
सेम जैसे खड़े हुए हैं सर हम।
छह बजे। तो छह बजे से ग्रामीण यहाँ पर अपना रोष जता रहे हैं, गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। हालांकि इस चीज से हर कोई वाकिफ है कि यहाँ पर बिल्कुल
मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्ट को तो हम सर ये प्राइवेट गाड़ी है जो डस्ट उठा रही है, इनको रोकने का समाधान हमारा, क्योंकि इनमें राख आएगी
इन बड़ी गाड़ियों को रोकने की इनकी गुहार है और ये जो डस्ट सारा दिन उड़ती है उसके लिए पानी का छिड़काव की इन्होंने मांग की है। हालांकि पुलिस प्रशासन मौके पे पहुंचा, लेकिन किसी तरह का कोई आश्वासन नहीं मिला।
कोई समाधान नहीं। बिल्कुल
पुलिस प्रशासन सिर्फ जाम खुलवाने के लिए यहाँ पर पहुंची है और जाम को लगभग खुलवा दिया गया है। बड़े बड़े ट्रक और बड़े बड़े वाहन यहाँ से होकर अब गुजर रहे हैं। इस तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि कैसे राखी सड़कों पर बिखरी रहती है, कोई छिड़काव नहीं होता। हालांकि हम आपको जानकारी दे दें कि कष्ट निवारण समिति की बैठक में प्रदेश के डिप्टी सी एम दुष्यंत चौटाला ने ये आदेश किए थे कि वहां पर लगातार पानी का छिड़काव होता रहना चाहिए, पूरे गांव से बाहर निकलने तक छिड़काव होना चाहिए। लेकिन यहां के हालात कुछ और बता रहे हैं, यहां पर किसी प्रकार का कोई छिड़काव नहीं किया जा रहा है। हालांकि जयश्री सीमेंट फैक्ट्री यहाँ पर लगी हुई है, प्लांट यहाँ पर लगा हुआ है, उससे भी राखी उड़ती है। और ये राखी प्लांट आप साफ तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरा करीब सात सौ एकड़ में राखी प्लांट है। यहाँ से ट्रक जो है राखी लेकर जाते हैं और दिन भर जो प्रोटोकॉल का वो नियमों का कोई पालन नहीं करते हैं। हालांकि राखी को कवर करके ले जाने के आदेश हैं, लेकिन अच्छी तरह से कवरेज नहीं यहाँ पर हो पाती है और जो राखी है वो कहीं ना कहीं वाहन के बॉडी पार्ट्स पर टिकी रहती है और वो जैसे चलते हैं तो वो धूल उड़ती रहती है लगातार, जिससे ग्रामीणों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। पूरे गांव में एलर्जी और दमे के हर घर में मरीज आपको मिल जाएंगे, लेकिन समाधान कुछ नहीं है। हम आपको जानकारी दे दें कि पास लगते गांव से ही थोड़ी दूरी पर गांव को बसाने का सरकार ने निश्चय भी लिया गया, लेकिन बहुत कई सालों से वो काम चल रहा है, लेकिन एक भी घर को वहां पर अभी शिफ्ट नहीं किया गया है। ये लाइव तस्वीरें इस वक्त देख सकते हैं। यहाँ पर वाहन चालक ग्रामीण ही नहीं, यहाँ पर वाहन चालक भी इस राखी से बहुत ज्यादा परेशान हैं। पुलिस प्रशासन यहाँ पर पहुंचा, ग्रामीण भी यहाँ पर पहुंचे हैं, उनसे एक बार फिर हम बातचीत करने का प्रयास करते हैं।
देख उधर घर में देखियो,
ये बाइक देख लो सर, अभी ये ये हाल है,
ये देखो रात बाइक साफ सुथरी थी, ये देखो ये, और घर के अंदर देखो, देखो
ये देखो घर के अंदर, ये देखो क्या करेंगे घर के अंदर कैसे
कितनी रात, देखो कितनी क्या हालात हो रखे हैं,
कितने
बहुत
तो हालात बद से बदतर यहाँ पर राखी से देखने को मिल।
गाँव शिफ्ट हो गए, लोगों ने मकान ही बनाना शुरू कर दिया, दोबारा परेशान हो गए।
कितनी धूल कैसे मरे यह धूल का प्रबंध कर दो हमारा राखी से बस, हमने और कुछ नहीं चंदा, यही करवा दो हमारा बस।
अब ये ओवरलोडिंग आ रही है सर, एक बार
हाँ देख
देखिए थोड़े फोकस देख लेते कैसे ये देख ये ये देखिए आप,
चेक करना, देखो इसका कैसे बंद है, इसको इसको फोकस करो, ये देख लो कैसे आदमी यहाँ पे रह सकता है।
भाई थोड़ा उधर फोकस कर ले, तेरे को महसूस हो जाएगा हालात।
ये देखिए लाइव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं।
आप जूम करके दिखाओगे तो ज्यादा अच्छे से।
नरक जैसी जिंदगी जी रहे हम लोग।
पोल्यूशन कंट्रोल लगातार इस पर कार्रवाई करने की बातें करता है, लेकिन यहाँ के हालात जो हैं वो बद से बदतर हैं। लगातार खबरें छपी हैं मीडिया में, पोल्यूशन जो बीते दिनों पराली को लेकर किसानों पर आरोप लगते रहे हैं। दिवाली के अवसर पर खूब पोल्यूशन होता है, लेकिन कार्रवाई नहीं होती है। यहाँ पर पोल्यूशन की जो कंडीशन है वो बद से बदतर देखने को मिल रही है। यहाँ पर लोगों का जीना जो है अब वो मुहाल नहीं हो पा रहा है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इस समस्या को सरकार तक पहुंचाने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा, क्योंकि ग्रामीण यहां पर काफ़ी हताश हैं, परेशान हैं और गुस्साए हुए हैं, क्योंकि राखी से बेहाल हो चुका है। पेड़ों की बात करें तो पेड़ों पर कोई छिड़काव नहीं होता है, राखी ही राखी आपको नजर आएगी घरों की दीवारों पर, दरवाजों पर। बाइक यहाँ पर खड़ी कर नहीं सकते हैं, कोई वाहन यहाँ पर खड़ा नहीं कर सकते हैं। दिन भर यहाँ पर धूल जो है वो उड़ती रहती है और ग्रामीणों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और जो है बीमारियां भी जन्म यहाँ पर ले रही हैं। हर घर में बताया जा रहा है कि दमे और जो है टी बी के मरीज यहाँ पर लगातार बढ़ते जा रहे हैं।
घर घर में एलर्जी मिलेगी।